हेलो गाइस, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपका अपने एफसीसी ऑफिशियल के यूट्यूब चैनल पर। तो गाइज यहाँ पर अगर आप बार बार GL win करना चाहते हैं और आपने अभी तक कोई भी एक भी GL win नहीं की है, आपकी रैंक 10 से 20 रैंक के बीच में भी नहीं आई है, 50 रैंक भी नहीं आई है आपकी, तो गाइज आप बिल्कुल ही सही वीडियो पर आए हैं। इस वीडियो में मैं आपको GL win करने की टिप्स बता दूंगा जिससे आप लगातार GL win कर सकते हैं। मैं इतना तो नहीं कह सकता कि आप एक ही मैच में आप GL win कर जाएंगे, लेकिन आप 2-3 मैच में ट्राई करेंगे तो आप पक्का GL win कर जाएंगे, क्योंकि इस वीडियो से काफ़ी सारे मेंबर GL win करके जा चुकी हैं और जो मैंने यूट्यूब चैनल पर जितनी भी GL win की टिप्स डाल रखी है उससे काफ़ी सारे मेंबर GL win करके जा रहे हैं। तो गाइज मैं आपको बता दूं, आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि लगातार अपडेट आपको इस चैनल से मिलती रहे। तो गाइज़ मैं बता दूं आपको, अगर आप न्यू हैं, आपने आपको पता नहीं कि कौन सी प्लेयर बेस्ट है, कौन सा मैं लूँ या नहीं लूँ, तो इसका भी मैंने आपके लिए सॉल्यूशन बना रखा है, क्योंकि मैंने एक टेलीग्राम चैनल बना रखा है, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, फटाफट से टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर ले। वहाँ पर आपको बेस्ट टीम वहाँ पर प्रोवाइड की जाती है और मैं 100% गारंटी के साथ कहता हूँ आपको, अगर आपने एक बार टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लिया ना तो आप प्रॉफिट ही प्रॉफिट में रहोगे, आप माइनस में नहीं जाओगे, प्लस ही प्लस में जाओगे। अगर आप पर डे 100 रुपये इन्वेस्ट कर रहे हैं हर मैच में, तो मैं आपको गारंटी के साथ कहता हूं कि आप 300 रुपये पर डे यहां पर प्रॉफिट कमा के जाओगे। अगर 100 रुपये इन्वेस्ट कर रहे हो तो डेली, तो आप 300 रुपये प्रॉफिट में करके जाओगे, मतलब 400 रुपये आपके पर डे dream11 अकाउंट में आ जाएंगे। तो गाइज मैं आपको बता दूं, आपको अगर यह टिप्स जानना है तो आपको वीडियो को पूरा देखना पड़ेगा और चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा और वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें ताकि हमारा मोटिवेशन बढ़े और हम आपको लगातार टिप्स बताते रहें। तो गाइज़ मैं यहाँ से आपको बता दूं कि आप कोई भी मैच ले लो, जो अगर आप यहाँ पर मैं पहले क्या है कि मैं टीम तो आपको क्रिएट करके बता दूंगा, लेकिन जो फाइनल टीम होगी, फाइनल टीम टेलीग्राम चैनल पर मिलेगी। तो टेलीग्राम चैनल नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, फटाफट से ज्वाइन करें। तो यहाँ पर आप कोई भी मैच ले लो, अगर आपको लाइनअप का पता नहीं, जैसे अभी इसका लाइनअप आया हुआ है, तो मैं आपको ये बता दूं कि लाइनअप का क्या फंडा रहता है। तो यहाँ पर आप देखोगे कि अनाउंस्ड किए गए हैं यह प्लेयर जो यहाँ इस मुकाबले में खेल रहे हैं, तो यही होता है लाइनअप का। जो ये रेड डॉट दिख रहे हैं, आप इन प्लेयरों को बिल्कुल भी न लेके चलें, क्योंकि इससे आपका यह प्लेयर खेल ही नहीं रहा और कुछ भी पॉइंट भी नहीं लेगा, जिससे आप लॉस करवा देंगे। तो यहाँ पर आप कोई भी मैच ले लो, मैं यहाँ पर टी ट्वेंटी मुकाबला देख रहा हूँ कोई, जैसे कि यहाँ पर वेस्ट इंडीज़ इंग्लैंड की सीरीज़ चल चल रही है, टेस्ट सीरीज़, तो यहाँ पर आप इसको भी ट्राई कर सकते हैं। लेकिन मैंने यहाँ पर एक और मैच है, मैं आपको उस पर बताने वाला हूँ यहाँ पर। तो जो यहाँ पर साउथ अफ्रीका और बांग्लादेश के बीच यहाँ पर ओडीआई चल रहा है, जैसे कि आप इसे टी ट्वेंटी ही मैच लेके चलो, कोई भी मैच हो, टी ट्वेंटी ओडीआई हो या कुछ भी हो, टेस्ट सीरीज चल चल रही हो, तो यहाँ पर मैं आपको एक छोटा सा टिप्स बताऊंगा। यहाँ पर जैसे क्विंटन डिकॉक खेलने वाले हैं, एल दास खेलने वाले हैं, ठीक है। क्विंटन डिकॉक को इक्यानवे पॉइंट नौ परसेंट लोगों ने लिया हुआ है मैच के अंदर। जैसे आपकी सौ टीम लगी हुई है तो उसमें इक्यानवे प्लेयरों ने क्विंटन डिकॉक को अपने टीम में लिया हुआ है, तो आप भी इसे लेके चलोगे। जैसे कि आपने अगर इसे ले लिया तो मतलब सौ टीमों में बानवे लोगों ने क्विंटन डिकॉक को ले लिया, ठीक है। और जैसे कि सभी प्लेयरों को अस्सी नब्बे मतलब परसेंट लोगों ने ले रखा है, और उन्होंने क्या किया है कि सभी बंदों ने captaincy vice captaincy captaincy vice captaincy, वो क्या करते हैं कि कम से कम बीस टीम क्रिएट करते हैं। बीस टीमों में वो सभी को कैप्टन वॉइस कैप्टनसी देते हैं। तो आप क्या करोगे, आप भी ऐसा ही कर करके और आप भी जैसे कि यही मतलब जो इन, इन्होंने कैप्टनसी लगाई है उसे आप कैप्टनसी लगा देते हो, जिसने उसको वो इस कैप्टनसी लगाई है उसको आपने भी लगा दिया, ठीक है। तो फिर क्या होगा कि अगर सभी ने यह कर दिया और वही प्लेयर चले, मान सपोज करो आप वही प्लेयरों ने परफॉर्मेंस किया, तो क्या होगा कि सभी जो जीएल रैंक है, जैसे कि नब्बे लोगों ने एक ही प्लेयर को लिया हुआ है, सभी प्लेयरों ने नब्बे नब्बे मतलब नब सौ में से नब्बे प्लेयरों ने सभी प्लेयरों को लिया हुआ है। तो सभी जो जीएल है, दस GL team, जैसे दस रैंक बच गई, जैसे कि नब्बे से लेकर और सौ के बीच में दस टीमें बच गई, दस रैंक, जो बाकी की नब्बे रैंक हो गई वो तो सभी की एक ही रैंक पर आएगी। ऐसा करेंगे तो तो ऐसे आप GL win नहीं करते, और आप भी यही करते हो जैसे कि मैं अब आपको बताऊंगा। आपने यहाँ से क्विंटन डिकॉक को पिक किया, फिर यहाँ पर आप टी इकबाल को नहीं लोगे, मैं यह गारंटी के साथ कहता हूँ आप टी इकबाल को नहीं लोगे। चलो मैंने मान लिया आपने टी इकबाल को भी ले लिया, आर वी दास को भी आपने ले लिया। यहाँ पर आप सोचोगे नवासी परसेंट लोगों ने लिया हुआ है, मैं भी इसे लेके चलूँ।
और यहाँ पर टी बहुमा को भी आपने यहाँ पर ले लिया, ठीक है। फिर यहाँ पर ए होसियंस यहाँ पर है, आप इसे नहीं लोगे क्योंकि इसने इसको 48% लोगों ने लिया हुआ है। आप सोचोगे यह परफॉर्मेंस करेगा ही नहीं। फिर यहाँ पे एस एल हसन को आप यहाँ पर ले लोगे कि इसने यार परफॉर्मेंस किया हुआ है तो हम भी इसे लेके चलें। ए मार्कम को यहाँ से आपने ले लिया, एम रहमान रबाड़ा को आपने यहाँ से ले लिया, टी शमसी को यहाँ से आपने पिक कर लिया। और अब यहाँ पर आप देखोगे और मैं किसको लूँ, यहाँ पर आपने एन अहमद को ले लिया। अब यहाँ पर आप सिर्फ एक ही देखोगे कि यहाँ पर किस प्लेयर को और ज़्यादा लोगों ने लिया हुआ है। आप यहाँ पर बैटिंग ऑर्डर में जाओगे, बैटिंग ऑर्डर में यहाँ पर आपको देखने को नहीं, आप इसे ट्राई कर लोगे फिर लास्ट में, क्योंकि एक तो आप ले सकते हो एल दास, तो आप इसको हटाकर चलो एल दास ले लिया आपने। आपकी जो 10 GL team बनेगी मैं वो बता देता हूँ कि आपकी 10 टी एल जी टीम कैसे बनेगी। 10 GL team कैप्टन आपने यहाँ पर क्विंटन डिकॉक को लगा दिया, वो इस कैप्टन आपने एस एल हसन को लगा लिया। एक टीम आपकी ऐसे बन गई। अब आपके माइंड में क्या आएगा, तुरंत आपका माइंड कहेगा कि यार अगर एल एस हसन यहाँ पर परफॉर्मेंस कर गया तो मैं इसको इनको इंटरचेंज कर देता हूँ। तो यहाँ पर आपने ऐसे टीम सेकंड बना दी। फिर आपकी जो थर्ड टीम रहेगी, आप इनमें से कोई भी प्लेयर चेंज नहीं करोगे, आप यहाँ पर इसको कैप्टन लगा दोगे, इसको वॉइस कैप्टन लगा दोगे। फिर आपकी यह थर्ड टीम बन गई। फिर यहाँ पर कैप्टन लगा दिया और वो इस कैप्टन एलदास लगा दिया। फिर आपकी यहाँ पर जो फोर्थ टीम है वो आपकी यहाँ पर बनकर तैयार हो गई। ठीक है, आप सिर्फ इतना करके 20 GL team create कर दोगे और फिर क्या होगा कि आपकी जो 5 से 7 ही GL team विनिंग जोन में रहेंगी, बाकी आपकी लॉस में। अगर मैं यह सही बोल रहा हूँ तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बोलना कि हाँ हम ऐसा करते हैं और हम हमारी 5 से 7 GL team ही यहाँ पर विनिंग जोन में रहती है, बाकी सभी लॉस में जाती हैं। ये रियल बोल रहा हूँ मैं, रियल बात है बिल्कुल। आपकी 5 से 7 GL team winning zone में रहेगी, बाकी की सभी जो आपकी जैसे 7 में से 13 टीमें बच गई वो विनिंग जोन से बाहर मिलेगी आपकी, 100% गारंटी के साथ कहता हूँ मैं। और जब मैच ख़त्म होगा, मैच ख़त्म होगा तब आपका मैं बता दूँ आप क्या कहोगे। फिर आपका एक वो आएगा सिग्नल दिमाग से कि यार मैं जे मलान को एक टीम में ज़रूर लेता और मैं इसे ले लेता तो शायद मैं यहाँ से 20 से 30 हज़ार रुपये या 500 रुपये विन कर जाता एक टीम से। आपका यह दिमाग में ज़रूर जाएगा। तो मैं आपको एक बेस्ट ट्रिक बताता हूँ कि आपको क्या करना है।
आपको सबसे पहले क्या करना है, जैसे कि इस मैच का टू डेज़ बता बचा हुआ है अभी, मतलब दो दिन बाद मैच है यह है, तो आपको सिंपल क्या करना है, आपको एक कोरा सफ़ेद वाइट पेपर, आपको एक वाइट पेपर शीट लेनी है। बारह, जैसे आप कितनी GL team लगाना चाहते हैं, दस, बारह या बीस, कितनी भी लगाओ। जैसे आप दस GL team खेलना चाहते हैं, दस वाइट पेपर लो या कोई रफ पेपर कुछ भी हो आपके पास, नोटबुक हो, नोटबुक ले लो। उसमें नम पहले आपको क्या करना है, पहले इन प्लेयरों का जो कि कौन-कौन प्लेयर खेल रहे हैं उनका पहले आपको डाटा लेना है। डाटा कहाँ से मिलेगा आपको, गूगल पे सिंपली सर्च करना है, क्रिकबुज आप क्लिक करोगे तो वहाँ पर आपको मैच देख दिख जाएंगे कि कौन सा मैच है। सा, साउथ अफ्रीका और बांग्लादेश का जैसे मुकाबला है, जैसे आप ipl में लगा लो, ipl में जैसे चेन्नई सुपर किंग और यहाँ पर मुंबई इंडियंस का है। आपको क्या करना है, उन प्लेयरों का क्रिकबुज से आप जैसे ही सर्च करोगे उन प्लेयरों का डाटा आ जाएगा आपके सामने कि कौन-कौन प्लेयर खेल रहे हैं। आपको उन सभी का एक नोटबुक में सभी प्लेयरों के नाम लिख लो। पहले तो आपने नाम लिखने के बाद आप जो आपका वाइट पेपर, पहला जो आपका वाइट पेपर है नंबर एक, उस पर आप नम, डालो नंबर एक जीएल, ठीक है। उस पर डालने के बाद आप जो आपने क्रिकबुज में से जो आपने प्लेयरों का डाटा उठाया है उनमें से आपको हर एक प्लेयर का नाम लिखना है कि पहली टीम में आप किसे रखना चाहते हैं। जैसे क्विंटन डिकॉक को आप रखना चाहते हैं, फिर आप टी इकबाल को रखना चाहते हैं, जो आपको टॉप टॉप प्लेयर लगते हैं। टॉप टॉप प्लेयरों में आप तीन से चार GL team create कर लो, ठीक है। इतना करने के बाद आप फिर क्या करो कि यहाँ से आपने, आपको लगता है कि मैं ए, आप दो टीमों में क्विंटन डिकॉक को ड्रॉप करके चलो, एल दास को लो, अगर एम रहीम खेलते हैं तो इसको भी ट्राई करो। फिर क्या करना है, कैप्टनसी आपने एल दास को दे दी, वो इस कैप्टनसी अगर यहाँ पर जैसे आपको लगता है कि जे मलान भी खेल रहे हैं, वो इस कैप्टनसी इसको दो। इतना कर, करने के बाद आपकी चार GL team तैयार हो गई। फिर आप क्या करो कि ऑलराउंडर में कैप्टन वो इस कैप्टनसी ट्राई करो, जैसे मोहम्मदुल्लाह खेलते हैं तो आप इसे कैप्टनसी ट्राई करो, एम हसन मिराज यहाँ पर खेलते हैं तो इसको कैप्टनसी ट्राई करो। इतना करने के बाद आप दस जो आपने वाइट पेपर लिए हैं, दस के दस आप दस के दस की आप प्लेयरों को लेकर हर प्ले हर टीम में अलग-अलग प्लेयर चेंज करो, एक ही प्लेयर आपको हर टीम में नहीं रखना। जैसे आपने दस की दस GL team खेली तो दस की दस में आपको टी इकबाल नहीं रखना।
मानता हूँ मैं एक मैच में जो है जिस दिन आपने नहीं लिया उस दिन यह बंदा चल गया। जैसे आपने 10 जीएल टीमों में आपने 2 या 3 जीएल टीमों में इसको ट्राई किया, मान के चलो यह बंदा चल गया तो आप क्या करोगे, यार यह तो चल गया, कोई दिक्कत नहीं है। आपने अगर दो सौ रुपये इन्वेस्ट किए हैं तो 200 में आपको डेढ़ सौ रुपये तो रिटर्न मिल जाएंगे वापस, प्लस माइनस बच गया आपके पचास रुपये, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर आप इस ट्रिक से कुछ मतलब प्रॉफिट में ही हो, जैसे पचास रुपये ही आपने लॉस किए हैं, ये नहीं है कि पाँच GL team आपकी विनिंग जोन में है और बाकी की जो पंद्रह GL team है वो माइनस में चली गई, इतना बड़ा लॉस तो नहीं हुआ। सेकंड मैच है उसमें फिर यही ट्राई करो, मैं गारंटी के साथ कहता हूँ आप GL team GL win कर जाओगे। आपकी भी नंबर यहाँ पर आपका नंबर एक रैंक मिलेगा और यहाँ पर आपको ipl में एक करोड़ रुपए यहाँ पर देखने को मिलेंगे, ठीक है। यह मैं आपके साथ जो मैं मेरा एक्सपीरियंस है वह शेयर करता हूँ, क्योंकि सभी मेंबर यही करते हैं। आप लगा लो एक लाख मेंबर अगर खेल रहे हैं GL team, ठीक है, एक लाख जी टीम लगी है, तो उनमें से मैं आपको बता दूं, उनमें से दो सौ जो GL team में है वही जो क्या होती है जो पूरी रिसर्च के साथ आती है दो सौ टीमें। बाकी जो बच गई जित GL team में वो सिर्फ क्या होता है, वो सिर्फ ऐसे उंगली चलाते हैं, इस प्लेयर यह प्लेयर ले लिया, captain vice captain captain vice captaincy. अगर उनका लक अच्छा है तो ही वो GL win करके जाते, वरना वो नहीं करते। ओनली दो सौ टीमों में ही रैंक एक से लेकर दस रैंक के बीच में आपको GL team मिलेंगी। यही बंदे प्रॉफिट कमा के जाते हैं, बाकी के जितने बंदे बच गए वो अगर एक मैच में विन कर गए तो सेकंड मैच में उनका लॉस ही जाता है। तो आप इस तरीके से ट्राई करो। और जो फाइनल टीम होगी, मैं फाइनल टीम टेलीग्राम चैनल पे आपको दे दूंगा, तो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना ना भूलें और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि गाइज वीडियो बहुत हो जाएगी लंबी, क्योंकि यहाँ पर बहुत काफ़ी लंबी हो जाएगी, बीस मिनट की वीडियो चली जाएगी। तो गाइज इस वीडियो में मैं आपको इतना ही बता पाऊँगा, तो नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर बनाऊँगा कि आप कॉन्टेस्ट कब ज्वाइन करें और जिससे आप भी अच्छा खासा प्रॉफिट कमा जाएं। तो गाइज मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना, टेलीग्राम चैनल ज़रूर ज्वाइन करना और वीडियो को लाइक ज़रूर करें और कमेंट में ज़रूर बताएं कि आपको वीडियो कैसी लगी। तो गाइज मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।